प्रस्तुतो अयम पाठ चंदो ग्योपनिशेद सश्टा अध्याईश पंचम खंडात सम्रिद्ध तोस्ती मतलग यहाँ पाठ चंदो ग्योपनिशेद के सश्टा अध्याई के पंचम खंड से लिया गया है सम्रिद्ध संपाधित किया गया है पाठ्यान से मनो विशयकम, प्राण विशयकम, वंग विशयक्च, रोचक तत्य प्रकाशित अस्ती पाट के इस अंस में मन के विषय में प्राण के विषय में और वानी के विषय में रोचक तत्ती प्रकाशित हैं अत्र उपनिशेद द वरनित गुईय तत्वा नाम सारलियन अवबोध नार्थम आरुनी श्वेत केतो सम्वाद माध्यमेन वांग मन प्राणा नाम परिचर्चा कृतास्ती यहां पर इस पार्ट में अंच में मन समंदी प्राण समंदी और वानी समंदी रोचक तत्वों का प्रकाशित किया गया हैं यहाँ पार्ट उपनिशेद में वर्नित गुडि तत्तों का सरलता से बोत कराने के लिए आरूनी और श्वेत केतु अत्र उपनिशेद वर्नित गुडि तत्तों नाम शाले अवगोधनारताम आरूनी श्वेत केतु समवाद माध्यमेन वांग मन प्राणा नाम परिचर्चा क की गई हैं रिशी कुल परंपरायाम ज्ञान प्राप्ते त्रीनी साधनानी संती रिशी कुल परंपरा में ज्ञान के प्राप्ते के लिए तीन साधन हैं तीनों में तेशु परिप्रश्णों पी एक अन्यत साधन मस्ती उन तीनी साधनों में यहां परिप्रश्ण भी एक अत तेशु परी प्रस्णों पी एक अन्यम साधनमस्ती अत्र गुरु सेवक पट्टु शिष्य वांग मन प्राण विशेकान प्रस्णा नाम प्रस्चती यहाँ पर गुरु शिष्य पट्टु मन वर प्राण सम्मंदी प्रस्ण करता है। प्रस्ण करता हैं तेशां प्रस्णा नाम समाधा नाम करोती आजशारी श्री और आजशारी जी उनके प्रस्णों के समाधान करते हैं। प्रश्टम व्यस्ति बेटा आज तुम्हें क्या पूछना है श्वेत केतु भगवन ग्यातों विक्षामी यत किम इदम मनहा भगवन में जानना चाता हूं आज तुम्हें जानना चाता हूं कि है मन क्या है आरोणी वच्ष अतिस्या अन्नष्य योनिष्ठ तन्मनह आज़्चारिस्री बेटा खायवे अन्न का जो अत्यंत लगुरूप है वह मन है श्वेत केतु कष्च प्राणह और प्राण क्या है आरोणी पीता नाम अपाम योनि श्वेत केतु भगवन का येम वा कह आचारिस्री यह वानी क्या है आरोणी वच्ष असित्य तेज सा योनिष्ठ सा वा कह बेटा खायवे तेज का जो अत्यंत लगुरूप है वह वानी है शोम्ये ये प्रिया मन अन्नमय होता है प्राण अपो मैं प्राण जल मैं वाक च तेजो मैं और वानी तेज मैं होती है इत्यपी वर्द वधारिय महा यह समझो इसे समझना चाहिए यही समझो श्वेत केतु भगवन भुयम एव मा विज्या पयतु आचारिस्री मुझे फीर से समझाईए आरोणी हे प्रिय अधर शोम्य शोम्य ने हे प्रिय शावधान सुनू शावधान होकर सुनो ध्यांज सुनाओ मत्य मानश्य दगद्वय योणी मा शावधान समद्धिश्यती अर्ध विरामह तत सर्फी भवती प्रिय सावधान होकर सुनो दही को मत्ने पर जो अत्यमत्य लगूरूप होता है वह उर्ध वेन उफर उठता है वह उफर उठा हुआ और उफर उठा हुआ उठने के बाद विर जाता है उफर उठा हुआ उसे घी समझो मतलब वह घी कहलाता है स्वेत केतू भगवन भगवता द्रितोत्पति रहश्यम विख्यातम आचारिस ने आपने घी की उत्पति का रहश्य समझाया भूयोपी स्रोत्य मिक्छामी मैं एक बार ओर समझना चाहता हुँ आरूनी एव मेव सोम्य हे प्रिय अश्यमानवश्य अन्न योणीमा स उर्धम समुद्धिश्यती तनमनो भवती अवगतम नवा हे प्रिय घाय हुए आन्न का जो अत्यन्त लगुरूफ होता है वो उफर उठता है वो मन बनता है समझ में आया या नहीं अऊगतम वौना समझ में आया या नहीं स्वेत के तु सम्यक अऊगतम भववन अच्छी तरह से समझ में आगया अचारी स्री आरूनी बेटा हम जो जल पीते हैं उसका जो अत्यन्त लगुरूप होता है वह उफर उड़ता है वह प्राण बनता है श्वेत केतू भगवन वाचम अपी विज्ज्या पेतू भगवन वानी के बारे में भी समझाईए आरूने सोम्य हे प्रिय अश्य मानश्य तेजशो यो अनिमा सा उर्धम सम उद्धिश्यती सा खलू वाग भवती हे प्रिय शिश्य खाये वे तेज का जो अत्यन्त लगुरूप होता है वह उफर उड़ता है वह निश्चित ही वाणी बनता है वह निश्चिती वाणी बनता है वत्स उपदेश अन्त भुयोपी तोया विज्जापी तुम पिक्छामी यत बेटा उपदेश के अन्त में मैं पुन्ह तुम्हे बताना चाहता हूं कि अन्न मय भवती मन हम अन्न से निर्मित होता है मन अपो मय अपो मय भवती प्राण हम जल से निर्मित होता है प्राण तेजों मय च भवती वागी ती और तेज से निर्माण होता है वाणी का निर्मित होती है वाणी किन्चित या द्रिष्चम अन्नादी ग्रणा ती मानवस्ता द्रिष्चमे तश्चिता अधिकम भवती ती समु उपदेशा शारह और क्या कहूं मानव जेसा अन्नादी ग्रण करता है उसका चीत अधि वेशा ही बनता है मानव जेसा खाता है वेशा ही उसका मन बनता है जेसा खाया अन वेशा बना मन यही मेरे उपदेश का सार है अतहा हमें अच्छा भोजन करना चाहिए सुद्ध और सात्विक भोजन करना चाहिए इसलिए हमें सुद्ध और सात्विक भोजन करना चाहिए यही हमने अच्छा भोजन किया अच्छा जल पिया तो निश्ची थी हमारे मन और वाणी और प्राण ठीक रहेंगे वज से एतत सरों से हर्दयम अवधारियामी यही मेरे उपदेश का सार हैं यह सब आत्मसात करना चाहिए रधेन अवधारिया इन्हें आत्मसात करना चाहिए मतलब आत्मसात करना चाहिए इन्हें ग्रहन करना चाहिए श्वेत केतु यदा अज्या पेती भगवन जेसी आपकी अज्या एश प्रणामामी और रिशी को वो गुरुजी को वो प्रणाम करता हैं मैं आपको प्रणाम करता हूँ आरुणी वच चिरन जी वह बेटा चिरन जी वी रहो मतब दिर्गायु वहो तेजस्वी नौ नौ एने हम दोनौ तेजस्वी नौ अधी तम अस्तु हम दोनौ तेजस्वी बने आवयो आवयो भी ने हम दोनौ आवयो अधी तम तेजस्वी अस्तु हम दोनो का तेज बड़े